Hello guys, welcome back to my channel Aman Gkains. तो गाइस ये मनोविज्ञान का है, क्या है मनोविज्ञान का पार्ट कितना है, पार्ट फोर वीडियो है। तो गाइस इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखिए। आज जिनका मिड टर्म एग्जाम है या फिर आगे जो बाईस तारीख से क्या स्टार्ट होने वाले हैं सेकंड सेमेस्टर का एग्ज़ाम और मिड टर्म एग्ज़ाम, दोनों के लिए ये वीडियो बहुत ही सहायक है। तो गाइस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखिए और जिन बच्चों ने अभी वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं और वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखें और शेयर भी करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस चैप्टर नंबर फाइव से हम क्या कुछ क्वेश्चंस, मतलब लगभग फिफ्टी क्वेश्चंस आपको बताएंगे जो मनोविज्ञान में मिड टर्म एग्जाम और क्या सेकंड सेमेस्टर एग्जाम में आने की संभावनाएं हैं। तो क्या दिया है, हम किस पे चर्चा करेंगे, व्याख्यात्मक सांख्यिकी तथा मध्यमान मानक विचलन तथा प्रतिशतता, ठीक है, या प्रतिशत के बारे में बात करेंगे। तो चलिए हम क्वेश्चन को एक बार देख लेते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन में क्या दिया है कि पहला क्वेश्चन हमें दिया है कि तो I hope guys आपको वीडियो ज़रूर से ज़रूर अच्छा लगेगा। तो क्या है, विचलन मान का मुख्य रूप क्या होता है, ये सभी होता है। ऑप्शन नंबर चतुर्थांश का, प्रमाणिक विचलन का, विस्तार विचलन का, ये तीनों। तो ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, प्रामाणिक विचलन के माप प्रयुक्त होते हैं, क्या होते हैं, प्रामाणिक विचलन के माप मध्यमान को प्रयुक्त होते हैं, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, गणना में समूह के सभी प्राप्तांकों को महत्व दिया जाता है, प्रामाणिक विचलन को महत्व दिया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया है कि चरित, क्या दिया है, चरिता वर्ग होता है, क्या होता है, चरिता वर्ग प्रमाणिक विचलन होता है, ऑप्शन नंबर बी, चरिता वर्ग प्रमाणिक विचलन होता है। अगला क्वेश्चन, ये दिया सत्तांश पच्चीस और सत्तांश पचहत्तर का उपयोग करते हैं प्रमाणिक विचलन के लिए। किसका प्रयोग करते हैं, सत्तांश पच्चीस और सत्तांश सेवेंटी फाइव का प्रयोग प्रमाणिक विचलन के लिए करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया है, बहुत ही मस्त क्वेश्चन है, लाजवाब क्वेश्चन है, एग्जाम में सौ परसेंट आने की संभावनाएं हैं। तो विचलन मानों में सबसे शुद्ध माना होता है, मान होता है, क्या होता है, प्रमाणिक विचलन। विचलन मानों में सबसे शुद्ध मान को प्रमाणिक विचलन कहते हैं। अगला क्वेश्चन, सामान्य वक्र की मुख्य विशेषता क्या है, ये सभी हैं, क्या है, वक्र शून्यता है, वक्ता शून्यता, क्या दिया है, कर्टोसिस टू हंड्रेड सिक्सटी थ्री, एकांकी बहुलांक, तो ये तीनों हैं, तो ऑप्शन नंबर डी ये सभी। अगला क्वेश्चन, सामान्य वक्र की ऊंचाई होती है, क्या होती है, सभी होती है, ये सभी। थ्री मतलब उनतालीस, क्या दिया है, thirty nine point eight nine, और क्या दिया है थर्टी नाइन, फिर एट्टी नाइन, यहाँ पर दिया है three thousand ninety hundred eighty दिया है यहाँ पर। तो यहाँ पर तो ये तीनों हो सकते हैं, मतलब तीनों, ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं हम।
कि एक समान वक्र के का अक्ष पर अंकित करते हैं। क्या अंकित करते हैं? इन सभी को अंकित करते हैं, प्राप्तांकों को, प्रमाणिक अंकों को, जेड अंकों को। तो ऑप्शन नंबर डी ये सभी ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं हम। अगला क्वेश्चन में दिखाया गया है कि समान वक्र का कुल क्षेत्र कितना होता है? सभी होते हैं, हंड्रेड भी होता है और थाउजेंड मतलब एक हज़ार भी होता है और वन भी होता है। तो मतलब ऑप्शन नंबर डी सभी होते हैं। समान वक्र का उपयोग करते हैं इन सभी में, तो मापन में भी करते हैं, परीक्षण में, प्रशासन में, तो ये सभी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, सत्तांश मान का रूप होता है? कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी मतलब कोई नहीं। अगला क्वेश्चन, यदि किसी अंकिक श्रृंखला के हर में कोई एक संख्या जोड़ी जाए तो मानक विचलन अप्रभावित रहता है। क्या होता है? सत्य होता है, ऑप्शन नंबर ए सत्य। अगला क्वेश्चन, एक आंकिक श्रृंखला का मानक विचलन चार है, यदि इस श्रृंखला के हर अंक में चार गुणा किया जाए तो मानक विचलन का मूल्य होगा, क्या होगा? सिक्सटीन होगा, ऑप्शन नंबर डी सिक्सटीन मतलब सोलह होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन में क्या दिया है कि यदि श्रृंखला के हर अंक में तीन घटा दिया जाए तो श्रृंखला का मानक विचलन तीन घट जाएगा। यह सत्य है कि असत्य है? ठीक है, कोई प्रभाव नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी क्या है? असत्य है, कोई प्रभाव मतलब प्रभाव पड़ेगा। चतुर्थांश क्या दिया है? चतुर्थांश विचलन का वर्णनात्मक स्तर से अधिक कोई महत्व नहीं है। ये सत्य है कि असत्य है? कोई प्रभाव नहीं, तो ये कथन सत्य है, ऑप्शन नंबर ए सत्य है। अगला क्वेश्चन की बात कर लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन में कहा दिया है कि अविच्छिन्न आवृत्ति बटन बंटन में समूह के लिए क्या दिया है? माइक्रो वन और माइक्रो थ्री में स्पेड के संशोधन अनावश्यक हैं। क्या है? अनावश्यक हैं। तो ऑप्शन नंबर बी अनावश्यक है। यदि बीटा टू का मान तीन से अधिक हो तो बंटन में नुकीले शीर्ष वाला, क्या है? बंटन में नुकीले शीर्ष वाला, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। एक मध्य शीर्ष वाले बंटन में चतुर्थ केंद्रीय परिघात का मूल्य सेवन हंड्रेड सिक्सटी एट है, तो परमाप विचलन का मान होगा, क्या होगा? रूट में क्या दिया है? सेवन हंड्रेड सिक्सटी थ्री होगा। क्या होगा? रूट में seven hundred sixty three, option number A. अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं हम। तो यदि एक नुकीले शीर्ष वाले बंटन में प्रसरण का मान नौ है तो चतुर्थ केंद्रीय परिघात का मान क्या होगा? लेस देन कितना होगा? दो, मतलब टू हंड्रेड फोर्टी थ्री। कितना होगा? Less than two hundred forty three.
तो अगले क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही मस्त क्वेश्चन दिया है गाइस, तो बहुत इस बार बच्चों के लिए बहुत ही कठिनाई भरी होगी पेपर देना। तो अगला क्वेश्चन क्या है, छात्रों के बौद्धिक स्तर की जांच हेतु माध्य है, कौन सा माध्य है? मध्यिका माध्य है। तो ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम, सूचांकों की गणना में सर्वप्रयुक्त माध्य है, क्या है? गुणोत्तर माध्य है, क्या है? गुणोत्तर, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, किस मध्य में चरम मूल्यों का न्यूनतम प्रभाव होता है? बहुलक में होता है, किसमें? बहुलक में। अगला, व्यक्तिगत अवलोकनों के विचलनों का योग शून्य होता है, क्या होता है? समांतर से माध्य, समांतर माध्य से, कहाँ से शून्य होता है? समांतर माध्य से, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, किसी श्रेणी में बहुलक मूल्य हैं, सर्वाधिक आवृत्ति वाला मूल्य है, क्या है? बहुलक क्या है? सर्वाधिक आवृत्ति वाला मूल्य है किसी श्रेणी में। अगला क्वेश्चन, समांतर माध्य में विभिन्न मूल्यों के विचलनों के वर्गों का जोड़ न्यूनतम है, क्या है? वर्गों का जोड़ न्यूनतम है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम, यदि किसी बंटन में X bar greater than M greater than Z हो तो वह क्या होता है? साधारण सममितीय, क्या दिया है? साधारण सममितीय सममितीय बंटन जिसका भाग बायां भाग अधिक लंबा हो, क्या हो? बायां भाग अधिक, ऑप्शन नंबर बी टिक करके आएंगे। अगला क्वेश्चन, निम्न अपीकरण मापों में कौन सा माप श्रेणी में सभी पद मूल्यों पर आधारित है? तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी, प्रमाप विचलन। अगला क्वेश्चन, तो गाइस इन छोटे छोटे क्वेश्चनों को याद कर लेंगे। तो अंतर चतुर्थक विस्तार में समावेश होता है, मध्य के 50% पदों का समावेश होता है, ऑप्शन नंबर बी। एक सम, सममितीय बंटन के माध्य विचलन बराबर होता है, किसके बराबर होता है? ऑप्शन नंबर डी। क्या दिया है ऑप्शन नंबर डी में? फोर बाई फाइव क्या दिया है? सिग्मा। अगला क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन, एक समान वक्र के अधीन पद मूल्य X bar plus minus three sigma में समाविष्ट, समाविष्ट होता है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? 99.73% या परसेंटेज, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। तो गाइस हमारा अगला क्वेश्चन क्या दिया कि यदि किसी आवृत्ति बंटन में प्रसरण 25 हो और समांतर 10 हो तो विचरण गुणांक बराबर होगा, किसके बराबर होगा? 50% के। अगला क्वेश्चन, विषमता गुणांक का समानतः माइनस वन और समानतः प्लस वन के बीच मान होता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देख ही लेते हैं हम।
यदि प्रथम चतुर्थ 142 हो और अर्ध अंतर चतुर्थ विस्तार 18 हो तो बंटन सममित मानते हुए मध्य का मूल्य होगा 160, मतलब 160 होगा, 160, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। किसी आवृत्ति बंटन में बाहुल्य का विषमता गुणांक 0.6 है। यदि दोनों चतुर्थांकों का योग 100 हो और मध्य का मूल्य 38 हो तो अपर चतुर्थक मान होगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी 17 मतलब 70 होगा। अगला क्वेश्चन, किसी बंटन में दोनों चतुर्थांकों का अंतर 3.1 है, उनका योग 72.63 है और मध्य का मूल्य सिक्सटी, थर्टी सिक्स पॉइंट एटीन है, तो विषमता गुणांक क्या होगा? तो हमारा विषमता गुणांक जीरो प्लस जीरो पॉइंट वन होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम कि विस्तार गुणांक का परिभाषित किया जा सकता है, तो विस्तार गुणांक परिभाषित किया जा सकता है एल माइनस एस बटे में टू, ऑप्शन नंबर डी, ये सूत्र याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, अप आगे दिया अपकिरण का माप दिए हुए विवरण की आवृत्तियों में स्वतंत्र होता है, क्या होता है? रेंज, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, किसी बंटन में जहां पद मूल्य आकार में असमान हो तो क्या होगा? Option number A X bar less than G M फिर लेस देन एच एम, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए टिक करके आएंगे। अगला क्वेश्चन, यदि किसी श्रेणी में छोटे मूल्यों को कम और बड़े मूल्यों को अधिक भार दिया जाए तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? Option number C X less than X bar फिर डब्ल्यू दिया है, तो ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। यदि किसी समांतर माध्य 20 है, यदि समांतर माध्य 20 है और बहुलक 18 है तो मध्य का क्या होगा? 90.33 होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, पचहत्तरवां शतमक क्या है? ऑप्शन नंबर सी बराबर क्यू थ्री है, ऑप्शन नंबर थ्री सी। क्या दिया है? चार्लियर जांच का प्रयोग होता है, किसमें होता है? समांतर माध्य में चार्लियर जांच का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन क्या दिया? औसत मजदूरी, मजदूरों की संख्या दिया हमें, औसत मजदूरी 120 और आ, क्या दिया है? कारखाना मजदूरों दिया है, औसत मजदूरी हमारा 120 और 80 है, और मजदूरों की संख्या 800 और 1200 है, कारखाना ए कारखाना बी दिया है। तो इसमें क्या पूछा गया है कि दोनों कारखानों के बराबर कुल मजदूरी देते हैं, क्या है? हम दोनों कारखानों के बीच देखिए कुल बराबर मजदूरी दे रहे हैं। अगला क्वेश्चन, तो चतुर्थक विचलन की गणना की जाती है, किससे की जाती है? Option number B, Q three minus Q one बटे में टू, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, विचलनों के वर्गों का न्यूनतम होगा जब यह लिया जाएगा माध्य, ऑप्शन नंबर ए माध्य लिया जाएगा। अगला क्वेश्चन, माध्य के लिए विचलनों का बीजगणितीय योग होता है शून्य होता है। क्या होता है? माध्य के विचलनों के लिए बीजगणितीय योग शून्य होता है, ये हमेशा आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन, कार्ल पियर्सन के विषमत गुणांक का सूत्र क्या है? X bar minus Z upon में रो। अगला क्वेश्चन, दो चरांक यक्स और वाई के मध्य केवल एक ही प्रतिपगमन रेखा होगी यदि आर बराबर प्लस वन या माइनस वन होगी, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अरे यार, तो गाइस अगला क्वेश्चन क्या दिया है? आर बराबर आर एक्स वाई बराबर क्या होता है हमारा? रूट में बी एक्स वाई और क्या होता है? बी वाई एक्स होता है, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला क्वेश्चन, यदि एक्स बार बराबर फाइव वाई बार बराबर सेवन आर एक्स वाई बराबर जीरो पॉइंट फोर और रो बराबर रो एक्स बराबर टू रो वाई बराबर थ्री वाई की यक्स पर प्रतिगमन समीकरण है, क्या है? वाई बराबर क्या दिया? Zero point six x plus four, option number C. अगला क्वेश्चन, यदि बी एक्स वाई बराबर जीरो पॉइंट फाइव तो आर एक्स वाई बराबर जीरो पॉइंट एट, वाई पर का प्रसरण सोलह तो रो एक्स का मान कितना होगा? टू पॉइंट टू फाइव होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो अगला क्वेश्चन क्या दिया है? सांख्यिकी प्रतिगमन के सिद्धांत प्रतिपादित करने का श्रेय किसको जाता है? सर फ्रांसिस गाल्टन को जाता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, विचलनशीलता वह क्या दिया है? अभिसीमा है जिसके अंतर्गत अंक अपने माध्यम के नीचे ऊपर वितरित विचलित रहते हैं। यह कथन किसका है? लिंडक्विस्ट का है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, विचलनशीलता का अर्थ प्राप्तांकों के विवरण या फैलाव से है। यह फैलाव केंद्रीय प्रवृत्ति के चारों ओर होता है। यह कथन किसका है? गैरेट का है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। सांख्यिकी समकों के दो वितरण का समान हो सकते हैं, उनके मध्यांक बहुलांक एवं मध्यमान समान हो। बहुलांक के वर्गों में एक ही आवृत्तियां, किंतु ऐसा होने पर भी उनके विस्तार केंद्रीय प्रवृत्तियों के मापों चारों ओर मूल्यों में काफी अंतर हो सकता है। यह कथन किसका है? निस्वेंगर का है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, विचलनशीलता मापन के प्रकार हैं, उपयुक्त सभी हैं, प्रसार भी, मध्यमान विचलन, चतुर्थांश विचलन, प्रमाणिक विचलन, ऑप्शन नंबर डी तो उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन में दिया, निम्नलिखित में कौन सबसे सरल माप है? प्रसार विचलन सबसे सरल माप है, इजी। तो गाइस आज के लिए इतना काफ़ी, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अभी आपका भी एग्जाम बहुत दूर है, 22 से एग्जाम स्टार्ट है, ठीक है, 22 से एग्जाम स्टार्ट है, तब तक ये आपको वीडियो पूरा मिल जाएगा। किसका मिल जाएगा? मनोविज्ञान, इकोनॉमिक्स और मेडिकल हिस्ट्री के तीनों के हम वीडियो आपको पूरा पूरा पढ़ा देंगे, एमसीक्यू पर जो पेपर होने वाले हैं। तो गाइस अच्छा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।